बहुत-बहुत स्वागत है हमारे YouTube चानल में दिल और जान एक कर देता है जहान एक कर देता है और यह उमीद लगा के बैठ जाता है कि काश किसी तरीके से उसको उसका प्यार हासिल हो जाई लेकिन अगसार लोगों को उनका प्यार हासिल नहीं हो पाता बहुत सारे प्रियास करते हैं उपाय करते हैं हर वो मुम्किन प्रियास हर वो मुम्किन कोशिश करते हैं जिससे कि उन्हें ये लगता है कि उनका प्यार उनकी और खिचा चलाएगा लेकिन जब उनके प्रियास असफल हो जाते हैं तो उनके हाथ सिर्फ निराशा लग जाती ह कोई किसमत को दोश देता है कोई भगवान को दोश देता है और कोई जीवन भर उदासी के साथ और अकेला व्यतीत कर देता है लेकिन अब आपको बिलकुल निराश होने की अब शक्ता नहीं है क्योंकि मैं आपके लिए आज फिर से एक और महा वश्य करण का उपाय लेकर आई हूँ जिसको करने के बाद आप किसी को भी आसानी से अपने वश्य में कर सकते हैं आप जिसको भी अपने वश में करना चाहते हैं दिन रात तो आपके मन में उसके बारे में ख्याल चलते ही रहते हैं लेकिन यदि आपको ये उपाय पता लग जाते हैं तो आपका कार्य और असान हो जाता है और जहां आप उस व्यक्ति के साथ घूमने का विचार अपने मन मे लाते हैं वह विचार सच में तबदील हो जाता है वह व्यक्ति सच में आपके करीब आ जाता है आपके पास आ जाता है आपको चाहने लगता है आपके साथ रहने के लिए वह भी उतना ही उत्सुप और परिशान हो जाता है जितने की आप उसके लिए हुआ करते हैं तो आपको विशक्ता होगी एक लाल रंग के मारकर की, अब इन दोलों का करना क्या है ये जान लीजिए, आपको इस कागस के ऊपर लाल रंग के मारकर से उसका नाम लिखना है जिसको आप बश्मे करना चाहते हैं, ये लिखने के बाद आपको एक मंतर का उच्चारन करना है, जो को बोलने होंगे जो मैं आपको बताने जारी हूँ ओम कामक्या अक्सोभ है इसका आपको उच्चारण करना है ओम कामक्या अक्सोभ है इन तीन शब्दों को आपको बोलना है इन तीन शब्दों को बोलने के बाद आपको इस कागस को फोल्ड करना है और जिसको आप वश में क अपनी जेम में रखते समय भी आपको उसी का विचार करना है जिसको आप अपने वश में करना चाहते हैं। उसके बाद आपको तीन घंटे के बाद ध्यान रखेगा जब आप इसको अपनी जेब में रखेंगे उसके तीन घंटे के बाद इस कागस को ले जाकर भैते जल में प्रवाहा कर देना है ऐसा करने के 3 घंटे के बाद वहव्यक्ति आपके वश में होने लगेगा आपके और आकर्शित हो जाएगा धीरे धीरे आपको ये देखने के लिए मिलेगा कि वहव्यक्ति आपके और अट्रेक्ट होता जा रहा है या तो उसका कॉल आ जाएगा आपके पास या फिर वैं आपसे बात करने के प्रयास करने लगेगा आप यकीन मानिए बहुत ही सफल उपाय है जिसको गुरु जीसे अभी मंतरित करके आप लोगों के लिए तैयार किया है ताकि आपको आपका मनचाहा प्यार हासिल हो जाए लेकिन यदि फिर भी उपाय करने में किसी विप्रकार की कोई भी समस्या उत्पन होती है उपाय आपको नहीं समझाता है या फिर आपको असा लगता है कि उपाय किस तरीके से करना है ये जानकारिया आपको ठीक तरीके से नहीं समझा पाती है बहुत से लोग उपाय हासल कर लें फिलाल मुझे दीजिया आ गया ज्यामात आदी